मद्रप्रदेश बिधान सभा चुनाव के लिए कॉंग्रेस ने उम्मिद्वारों की दूसरी लिस्ट भी जारी कर दी है। पहली लिस्ट में उनका नाम काट दिया था वहीं पिछोवर विधान सभा सीट से भी उमिद्वार बदल दिया गया है। खुरही से रक्षा राजबूत, रहली से जोती पठेल, सागर से निधी जैन, दमों से अजय टंडन, पन्ना से भरत मिलन पांडे, मैहर से धरमेश घाई, रामपूर वगलान से रमा शंकर पयासी, सिर्मोर से राम गरीब कोल, से मरिया से अभय मिस्रा, देवतालाप से पदमेश गौतम, रीवा से राजयंद शर्मा, सीधी से अज्यान सिंग, देवसर से वन्षमानी प्रसाद वर्मा, कुमिद्वार बनाएगा है। इसकेला कॉंग्रेस ने जबलपूर कैंटर से, अभिशेक चौकर से, चिंटू, भोपाल उत्तर से, अतीफ अकेल, भोपाल दक्षिन परस्चिम से, पीसी शर्मा, देवाज से, प्रदीप चोधरी, इंदौर तीन से, दीपक पिंटु जोशी, इंदौर पाच से, सत्य नार यादों को उमिद्वार बनाए गया है, इसकेला रिवा शहर से, राजेंदर शर्मा को भी चुनावी मैदान में कॉंग्रेस ने उता रहा है, यहाँ पर गवर करने वाली बाती है कि कॉंग्रेस ने अभी केवल 239 सीटों पर ही त्रत्याशी घोशित किये हैं, विधान सभा नंबर 139 की अमला अभी भी किसी सुची में शामिल नहीं की गई है, यह वही बिधान सभाक्षत्र है, जहांसे दिप्टी कलेक्टर नेशा बांग्रे के चुनाव लड़ने की बातें चल नहीं हैं, लेकिन यह तब तक मुम्के नहीं हो सकता, जब तक बांग्रे का सवास चताया, कॉंग्रेस को उम्मीद है कि जैसे पिछले विधान सभा चुनाव में उनके प्रत्याशों ने जीत हासिल करके सत्ता में पहुंचाने में मदद की थी, इस बार भी कुछ ऐसा ही खेल करने वाले हैं, अलाकि कॉंग्रेस ने पहली सूची में जाती समीकरण का खासा ध्यान रखा था, 144 नामों की सूची में ओवी सी वर्ग के 49 प्रत्याशों के नाम हैं, जबकि 65 टिकट 50 से कम उम्मर वाले लोगों को मिले हैं, यानि कि कॉंग्रेस ने इस बार इवाओं पर काफी फोकस किया है, इसके साथी अनसूची तजाती वर्ग के 22 और अनसू बिलाकर के कॉंग्रेस हर समी करोर को साथ देते हुए अपने प्रत्याशी उतार हैं, आईसम देखना दिल्चास्पोगा की चुनावी मैदार में कॉंग्रेस के प्रत्याशी कितना करिश्मा दिखाते हैं, जोकि दारोमदारी इनी सभी प्रत्याश्यों पर है और कॉंग्र लेकिन इसका मतरब यह भी नहीं है कि कॉंग्रेस के पास चुनोतियां कम हैं देखना दिल्चास्प पुगा कि कॉंग्रेस की इस बार के विधान सबाचुनाओं में कितना करिश्मा दिखाते हैं और साथ ही आम जनता का बिश्वास जितने में कितनी सफलता मिलती है